नमस्कार विद्याति मित्रो वेट डीजिटल एजुकेशन मा आपनो स्वागाच्छ आपड़े जोईरी यासी है तोराण 9 विशेगणीत जेमा आपड़ू प्रकरण नंबर से 5 तमें जानो छो थियरीकल विशेशे आखो आखो चेप्टर थियरी कल छी आगला वीडियो लेक्चर नी अंदर आपड़े पुमी तीना विकास नी केटले कवातो करेली तो आजे आ वीडियो लेक्चर नी अंदर आपड़े जोगाणू से युकलीड नी व्याख्यावो स्वयम सी दिसत्यो और पुरुवदार्ण अवे ज्यारे जुदी-जुदी संस्कृती नी आपड़े वाद करी ती के प्राचिन संस्कृती मा अपण भुमी तीनो बोहळो येवो उपियोग थाईलो आपणने जोवा मलेश तो ए बदानी शरुवात क्यार्थी थाई के वी रिते करी तो एनी आई ये वादो आपणे जोवानी छे जेमा आपणने कितू छे के युकलीडना समयी ना ग्रिशना गणिच शास्त्री ओ जेमा ते रहता आता तेवा विश्वना एक अम्रुत्त मोडल प्रतिमान तरीके भुमी तीने कल्पी तो एनो मतलब सु अम्रुत्त मोडल के जे रहता आता पोते जे प्रुत्वी पर रहे छे ये विश्वतारना अम्रुत्त मोडल एकले के कुद्रती येवा पदार्थो कुद्रती पदार्थों माथी एनने भुमी तीनी संकल्पना विक्सावी एटले के भुमी तीनों एने विचार किरो तो एनी अंदर जे जिग्याई रहता आता अर्टाफरता आता एनी आजुबाजुना वस्तुना अवलोकन पर थी तेमने बिंदु रेखा, सम्तल, सपाटी वगेरेनी धारणा वो विक्सावी और आसपासना घन्पदार्थों माथी घन्पदार्थनी अम्रुत भुमी तीनी संकल्पना विक्सित करवा मावी तो आरी ते जारे गणित्ष्यास्त्री वोई भुमी तीनों विकास केरो तो कुद्रती पदार्थने ध्यान मालाई और आवब्दी व्यक्ष्याओ नी संकल्पना विक्सावी ब्राबर छे हवे हमाँ आपड़ जोई है के बिंदु रेखा, सम्तल, अने सपाटी तमने कदास क्यालाचे एक भुमी तीनी शरुआत बिंदु थी थाई अने सपाटी ये भुमी तीनी पूर्णा हुती थी जै फक्त चार शब्दो बिंदु रेखा, सम्तल अने सपाटी अचार शब्दो नी अंदर आखी भुमी ती पूर्णा थी जै सरुवत क्या थी थशे बिंदू थी औने पुर्णा हुथी क्या थशे शपाटी थी अवे आजुबाजुना जे एने गनपदार थो जोया मानिल्यो के पहाडी विस्तार नी अंदर पथरो जोया होई तो पथरो नी जे सपाटी शे एना उपर थी एने सम्तलनों विचाराईव होई इये जे पथरो जे एनी धार एटले रेखानों विचाराईव होई तो आरिते समग्र भूमी तिनों विकास्थियो दिरे दिरे करता एक पसी एक अवे गनपदार्थ समतल रेखा ओ बिंदू गनपदार्थ पर ती संकल्प रेखा आने बिंदू नी संकल्प ना येमने विक्सावी होय तो त्यासुधिना त्रण चरण नो एने विचारकिर हो होय शी अने प्रतियक चरण मा आपने एक विश्च्तरण थी इंदू, रेखावो, सम्तल, जे काई विक्साईवू, यहने आपड़े परिमान तरीखे उड़किये छिए, परिमान एटले, तो के कोई पन गनपदार थने, के तली दीते आपड़े मापी शक्किये, तारो के आपड़ू बोड छे, के जेना उपर आपड़े दर्रोज भणि लम्बाई, मापी शक्काई, पोढ़ाई, मापी शक्काई, तो आप यहना परिमान थे, तो ए रीते परिमान नो उप्योक ठयो, त्यारपसी आपड़े जो यह, तो युकलिडे जे पोतानू पुस्तक लखेलो, यहने आपड़े सर्चा करी गे अलिमेंट्स, यहमां यहने प्रिमान न मतलब परिमान नी द्रस्टी आपड़े जाई ये तो बिंदुनो कोई भाग न थी तो एने एक पन परिमान न होई एटले के बिंदूने कोई पण एंगल थी आपड़े मापी शकता नथी त्यार पसी किदू रेखाये पोहडाई वगर नी लंबाई चे तो परिमाणनी संख्या एक जाऊ शे पोहडाई ध्यानमा लेवानी नथी फक्त सुलेवानू चे लंबाई तो रेखाये फक्त लंबाई थी जमाँ पिशका एटले येनू परिमाण एक ठ्यू रेखाना अन्तमा बिंदू वह होई छे आपड़े अक्याल झे के रेखाये अनन्त रिते विस्त्रेली छे अंतमा बिंदू ओई टले के एक बिंदू साथे बिजू बिंदू एरीते सिद्धी लिटी मा आपणे बिंदू ओने जोड़िये त्यारे आपने रेखा मले तो कई शकाई के रेखाना अंतमा बिंदू ओई छे त्यारपसी कि दुजे पोताना पर बिंदूवनी साथे समान रिते रहेली होई तेवी रहेली होई ये बिंदूवनी साथे समान रिते रहेली होई एक बीजाब इन्दूने सिधी लिती मां जोडती होई तो एने सिधी रेखा कई सकाई त्यार पसी वाद करी छे कि पुष्ठने मात्र लंबायने पोढ़ाई होई पुष्ठने सपाटिनी वाद करी शपाटिने बेरी तेमापी शकाई लंबाय excell Reach पुष्ट नी धार रेखावोई थार किनारी बोडर कि जे अम्मेश रेखावाई आप इपने जे बोड में बढ़िये थार तमें जो इल्यो तो एक रेखा नी अंदर आपने जोवा मलेये छे जे सपाटी पोटाना पर नी शिध्धि रेखा वनी साथे एक समान रिते रहेली होई तेवी सपाटीने सम्तल के वाई सुके वाई सम्तल तीरे दिने बिंदू थी रेखा रेखा थी सम्तल आरेते बद्धी संकल्प ननो विकास थई त्यार पसी व्याख्या ओ अस्तित्व मावी परन्तु जेकाई आपडे युकलीडे वाद करी शे के बिंदू तो बिंदू नी कोई व्याख्या न होई एटले केटला केवा पदो भूमीती मा एवा छे के जे अव्याख्याइट छे के नी कोई चोकस वेक्या आपने आपी शक्ता नती तो एवा जे भवमितिक पदो छे अने अव्यक्खेट पदो तरीके आपने ओलखिये छीए त्यारपसी केटला केणे स्वयम सिद्ध सत्य के जेने वेश्विक सत्य केवाई के जेने आपने साबीती वगर स्विकारी ये येवा विधानों छे के जेमने पूर्वधारणा पण कई शकाई छे तो पूर्वधारणा ओकोने केश्यो तो के जेने आपने वगर साबीती ये स्विकारी लई ये येवू जो कोई विधान होई तो येने आपड़े सुकेश्यू पूर्वधारना अथ्वातोव स्वयम सिध्ध सत्य तो केटलिक पूर्वधारना युकलीडे आपणने हिया पीछे येना पुस्तक माथी एक वस्तुने समान होई तेवी वस्तु ओ एक बिजाने समान होई छे एक वस्तु ने समान वोई, बेस सर्खी आपड़े प्यान लईए, तो बन्ने प्यान ने एक विजा साथे सर्खा विए, तो एस समान अज मले, तो एस्वयम सिद्ध सत्ति अथियो, यह नी साबिती नी कोई जरूर होती न थी सर्खा मा सर्खु उमेरी ये, तो सर्वाला सर्ा मले, आपड़े जानी ये सिए कि कोई पन बेश सर्खी संख्या वोई, यहमा सर्खी वस्तु अथवा सर्खी संख्या ने अपड़े उमेरी आखु यहना भाग करता हमेशा मोटू होई शर्खी वस्तुना बमना एक बीजाने समान होई छे औने एकज वस्तु और आडदा एक बीजाने समान होई छे तो आवी केटलीक यहमने पुर्वधारणा वो पताना पुस्तक नी अंदर लखी छे त्यार पशे आवेशे युकलिड पुर्वधारणा एक पुर्वधारणा मुख्यस एक जिमनी आपड़ा ही सर्चा करवाना छे एक बिजा बिदू सुधी थाइने पसार थती एक सिद्धी रेखा दोरी शकाई छे आई युकलिड नी पुर्वधारणा पेली छे एक बिंदु माथी बिजा बिंदु सुधी थाईने पसार्थती एक सिध्धी रेखा दोरिशक आई तो यहनो मतलब सुधियों के बे बिंदु ने कोई पन बे बिंदु ओई बिंदु ए आने बिंदु बी तो आ बे बिंदु ने जोडती आपणने एकने मात्रों एककज रेखा मले युकलीड नी पुर्वधारणा पेला मा केवामाईवो छे त्यार पसी पुर्वधारणा 5.1 मा आ पेला बे बिंद बिंदु माती पसार थती अनन्य रेखा मले तो खासमुद दो यादराग जो के बे बिंद बिंदु होए तो एकने मात्रों एककज रेखा दोरी शकाए बीजी रेखा आपणने दोरी शकाती नथी युटले बे बिंद बिंदु माती आपणने केटली रेखा मले अनन्य रेखा मले अपने आकरूती आईपी से 5.4 तो एमा जोई शकाई के P अने Q बिंदू, बे भिन बिंदू से तो ये बनने बिन बिंदू माथी एकज रेखा मले छे परन्तु कोई एक बिंदू नी वाद करिये तो एक बिंदू माथी तमें जोई शको संख्य रेखा वो पसार थाई शके पड़ बे भिन बिंदू माथी केटली रेखा मले तो के एकणे मात्रो एकज आ रेखा चीवाई नी बिजी कोई रेखा अपने मलती न थी पूर्वधारणा बे से के शान्त रेखा ने अनन्त सुधी लंबावी शकाई छे अवे ए समय माँ शान्त रेखा तरीके रेखा खंड ने ओलखवा माव तो अतियरे आपड़े जिमने रेखा खंड कहिये चीए के जिमने बे अंतिय बिंदू वोई छे परन्तु युकलिड नी पूर्वधारणा बे एउ केवा मागे से के शान्त रेखा ने अनन्त सुधी लंबावी शकाई छे तो आपड़े जानिया चीए के रेखा ये अनन्त छे केवी शे अनन्त तमें जोई शको आकरूती 5.5 माँ बिंदू ये अने बी तो रेखा खंडे बी छे शान्त छे मापी शकाई छे परन्तु ये बन्ने बिंदू थी अनन्त रिते अपड़े अने विस्तारी शक्किये छिए पूर्वधारना त्रण तो कोईपण बिंदूने केंद्र लई अथवा तथा कोईपण लंबाई नी त्रिज्या लई अने वर्तुड रची शकाई छे कोई पन बिंदुने केंद्र लई शको औने कोई पन लंबाई नी त्रीज्या वड़े तमें कोई एक वर्तुर रची शको 25 से बद्दाज काट खुणा एक बीजा साथे सरखावोई छे पुर्वधारणा 5 से जो बे रेखावोंने कोई त्रीजी रेखा छे दे औने आ रेखा नी एक बाजु तरफ ना बे अंतह कोणनो सरवालो बे काट खुणा करता ओचो ओई शे तो प्रत्थम बे रेखावोंने आ खुणा तरफ अनंत सुधी लंबावता ते एक बीजाने छे दे छे एटले आ पुर्वधारणा में आपड़े खास जो बाजु छे सुकी दूशे के बे रेखावोंने कोई तीजी रेखा छे अहीं आपनने रेखा ये बी आने रेखा सीडी आपेली छे येनी छेदी का रेखा पी क्यों आपेली छे अवे छेदी कानी एक तरफ ना अंता कोणो एटले खुणो एक ने खुणो बे आपने बताई वाचे यम नो सरवालो ये बे एक आट खुणा करता वोच्छो वही केटलो होई छे बे एक आट खुणा करता वोच्छो अवे तमे जोई शको के छेदी कानी बनने तरफ खुणा हो आपने मला रहें आपने मलेअ छे अचवाला 2oras एक शूर्वालों करता आपने मोटा देखाई छे आज बीजाए साथे ये छेद बिंदू रच शे, परन्तु आबाजू लंबावाम आवे तो येनों छेद बिंदू आपने मड़वानू न थी येवो आपने पूर्वदारणा 5 समझावे शे बराबर त्यार पशे आपने की दूशे के उदारणा पेला शे केतला त्यार पशी वर्तूर अथ्वात्रिकोण का इरिते रची शका येनी वाद करवा मावी शे तो आरिते आपने स्वाध्याई 5.1 तरप युकलीड लिया आवे शे तो स्वाध्याई 5.1 माँ आपने की दूशे के नीचे आपेला विदानों माथी कया विदानों सत्य शे और कया विदानों असत्य शे तमारा जवाब माटे कारण पनाप्पान उचे पेल्लू की दूशे एक बिंदू माथी पसार थती मात्र यकज रेखा दोरी शकाई पसार थती तो विदान के उचे असत्य शे कारण के एक बिंदू माथी आपड़े अननत रेखाओ पसार रेखा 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 मड़े तो आगल आपने सर्चा करी ग्या बेबिन बिन्दू माथी पसार थती आपने एकने मात्र एकज रेखा मले तो आ विदान पण खोटू छे कारण मासू लक्षयो तो के अनन्य रेखा मले के वी रेखा मले छे अनन्य पच्छी किदू एक शान्त रेखा ने बन्य तरफ निच्छीत रिते लंबावी शकाई छे निच्छीत अनन्त रिते लंबावी शकाई छे तो विदान खरू थाई छे काणके शान्त रेखा ने आपने बन्य बाजू लंबावी शकीए पच्छी की दूशे जो बे वर्तुड समान होई वर्तुड समान होई तो यहमनी 30 समान होई वर्तुड नो आकार सर्खो होई यहनू कद सर्खो होई तो यह 30 समान होई एटले विदान के उठाई शे खरू विदान थाई शे त्यार पसी आपन ने की दू छे के आकृती पांच पॉईट नाव मां जो एभी बराबर पिक यू यू अने पिक यू बराबर एकस वाइ छे तो एभी बराबर एकस वाइ थाई परम्परितान अगुण धर्मा छे ये भी जेटलू मुल्य मापकोनू से पिक्यू नू अने पिक्यू जेटलू मापकोनू से एक्स वाई नू हवे आ आनी जेवडो छे तो आबे सर्खा होई शक एक नो होए तो के विदान सत्य बने ये बनेनू लंबाई के वी आपने जोव मले सर्खी मले तो आरी ते आपने प्रश्ण एक जोई हो त्यार पशी किदू छे के निच्ची आपेल पदोनी व्याख्या आपोश्यू तेना माटे कोई येवा पद छे जे व्याख्याईत करवानी जरूर छे अने ये कहा आछे अने तमे येने के वी रिते व्याख्याईत करशो तो येमा पेल्लू से समानतर रेखाओ, लंब रेखाओ, रेखाओ, वर्तुन नीत्री जिया आने चोरस तो मित्रो आदरेकनी सर्चा आपने अवेपसी ना वीडियो लेक्चर मा करीश्यू तो त्यारे आव वीडियो लेक्चर मा आटलू राखिये, फरी पासा जारे मलिये, त्यारे प्रश्ण बेनी आपने सर्चा करीश्यू अस्तू जैहिन जैवारत